सबको जय येशु की, प्रभु येशु के सामर्थी नाम में, मैं आज की प्राता में आपका स्वागत करता हूँ हम धन्यवाद करें परमेश्वर का, क्योंकि परमेश्वर ने हमें एक नया दिन दिया है उसने हमें फिर से एक नया मौका दिया है कि आज के इस पवित्र दिन में हम इस रिष्टी का आनंद ले सकें परमेश्वर की शुक्र गुजारी करें आज के इस पवित्र दिन के लिए उसके महान, चिन और चमतकारों के लिए हम उसका धन्यवाद करें प्यारे भाई, प्यारी बेहन आप में से जितने भी लोग मेरे साथ इस वक्त ओनलाइन प्रात्ना में जोड रहे हैं आए हम परमेश्वर का शुक्र यादा करें कि उसने हमें फिर से एक नया दिन देखने को दिया है इस पूरे दिन भर में हम उसकी शुक्र गुजारी करें हम जिस किसी व्यक्ति से भी मिलें उसमें इश्वर का रूप देख सकें हम परमेश्वर का धन्यवाद करें अपने कामों के लिए इश्वर से बरकत मांगें आए बड़ी भक्ती और सादगी के साथ हम उस परमपिता इश्वर की जैजेकार करें जिसने इस प्रिच्वी को बनाया इस त्रिष्टी को उसने सजाया समारा नदिया, परवत, पेड, पौधे सब कुछ उसने बड़ी ही सादगी के साथ शित्दत के साथ सजाया है प्यारे भायो और बेनो मेरे और आप के लिए ये सुन्दर मौका है कि हम परमिश्वर का धन्यबाद करें उसकी जैजेकार करें आएए, हम एक साथ मिलकर प्रभु की महिमा के लिए इस गीत को गाहें पिता नाम की जैजेकार करो पिता नाम की जैजेकार करो पिता नाम की जय जय कार ये सुनाम की जय जय कार करो ये सुनाम की जय जय कार करो आत्मा नाम की जय जय कार आत्मा नाम की जय जय कार ये सुनाम की जय जय कार आत्मा नाम की जय जय कार ये सुनाम की जय जय कार ये सुनाम की जय जय कार आत्मा नाम की जय जय कार विता नाम की जय जय दार भरु विता नाम की जय जय दार करो विता नाम की जय जय दार करो हालेलुईया हालेलुईया येसु की सुती हो येसु की अराधना हो येसु की महिमा हो येसु को धन्यवाद विताईश्वर की सुती हो विताईश्वर को धन्यवाद विताईश्वर की महिमा हो विताईश्वर को धन्यवाद हालेलुईया ये विताईश्वर आज के दिन के लिए, जीवन के वर्दान के लिए, अच्छे स्वास्त के लिए, मैं आपको धन्यवाद देता हूँ, अपने बरिवार के लिए, अपने कामकाच के लिए, अपनी संतान के लिए, मैं आपको धन्यवाद देता हूँ, हालेलुया हे प्रभु येसू आप दयावान है आप दया के सागर है मैं आपकी अरादना करता हूँ मैं आपके चरणों में आया हूँ मुझ पर दया कीजिए मेरे परिवार पर दया कीजिए मेरे काम काज पर दया कीजिए हालेलुया प्रियजनों आज के इस पवित्र दिन में मेरे और आप के लिए निहायती ज़रूरी है कि हम इश्वर को धन्यवाद दें हम भले चंगे हैं, चल फिर सकते हैं, देख सकते हैं, बोल सकते हैं ना जाने कितने ऐसे लोग हैं जिनोंने आज का ये नया दिन नहीं देखा हैं कितने ऐसे लोग हैं, जो दुर घटना में मारे गए हैं ना जाने कितने ऐसे लोग हैं, जिने हिर्दे घात हो गया पेरलाइस के अटैक आ गया और वो रोगशया पर हैं जाने कितने अस्पतालों में रोक्षया पर पड़े हुए हैं उनके लिए प्राथना करना और प्रभु की कृपा उनके लिए मांगना साथी साथ अपने जीवन के लिए प्रभु का धन्यवाद करना ये आज मेरे और आपके लिए निहायती जरूरी है प्रभु का वचन हमें बताता है मत्ती का सूसमा चारद या ग्यारा पत संख्या अठाईस और उससे आगे ठके मांदे और बोज से तबे हुए लोगों तुम सब मेरे पास आओ मैं तुमें विश्राम दूगा तुम मेरा जुआ अपने उपर ले लो और मुझसे सीखो मैं स्वभाव से नम्र और विनीत हूँ प्यारे भाई प्यारी बेहन आप में से जो आज अपने आपको ठका हुआ महसूस कर रहे हैं हो सकता है आर्थिक तंगियों के कारण हो सकता है परिवार में कलेश के कारण हो सकता है बिजनस में सफलता नहीं इसलिए अपने आपको हारा हुआ ठका हुआ और निराश महसूस करते हैं प्रेजनों आज का ये पवित्र दिन निराश होने के लिए नहीं बलकि इश्वर का धन्यवाद करने के लिए हैं असफलता और सफलता सब चीज के लिए धन्यवाद करना प्रभु भले और बुरे दोनों पर अपना सूरज उगाता बाइबल कहते हैं आप उसकी शान्ती को अनुवव करना चाते हैं उसके प्रेम को अनुवव करना चाते हैं तो प्रभु हमें समझाता है मत्तिके सूसमा चार अध्याए छे पद संक्या तैस और उससे आगे कि तुम सबसे पहले इश्वर और उसके राज्जी की खोज करो और बाकी की चीजें तुमें यूही मिल जाएंगे प्रभु का वचन संतपॉलुस के द्वारा हमें बताया गया है लिखा है कि तुम उपर की चीजें खोज दे रहो तुम आत्मा के उत्तम वरदानों की अभिलाशा करो आज के इस नई दिन में आप क्या करने वाले हैं मैं जानता हूँ कि आप अपने कामों में वैस्त रहेंगे हो सकता है आपके जिन्दगी में ऐसे मौके आएं जब आप परमेश्वर के कामों को करने की इच्छा जाहिर करें परंतु किसी कारणवश हो सकता है कि आप उस काम को ना करने पाएं परंतु संधिया के समय आकर मननचिंतन करना अपने घर में लोटके आकर परमेश्वर का धन्यवात करना की प्रभू तु जो कुछ करता है ठीक ही करता है तु जो कुछ करता है प्रेम से करता है हमारी जिंदगी में सब तेरी मर्जी के नुसार होता है सुख दुख सफलता असफलता मैं अपने जीवन में निरोज अनुभव करता हूँ लेकिन यदि तू मेरे साथ है यदि तू मेरी ढाल है मैं तुझ पर भरोसा रखता हूँ तो मुझे कभी निराश नहीं होना पड़ेगा मुझे किसी चीज की सिंता नहीं है क्यूंकि तू दूखियों से दूर नहीं है उनकी पुकार को सुनता है प्रेजनो आज आप मेंसे जो बीमार हैं दुखी है, कष्ट में है, बीडा में है, चिंता में है प्रभू आपके लिए एक सुन्दर वचन दे रहा है भजन सेहिता 34, पल्ट संख्या 18 और उस से आगे कि प्रभू दुहाई देने वालों की सुनता और उन्हें हर प्रकार के संकट से मुक्त करता है प्रभू दुखियों से दूर नहीं है, जिनका मन तूट गया है प्रभू उन्हें संभालता है दाइना हाथ उठा कर मेरे पीछे वचन को दोराई है हालिलुया, भजन सेहिता 34, पत संख्या 18 प्रभू का वचन कहता है प्रभू दुखियों से दूर नहीं है प्रभू दुखियों से दूर नहीं है प्रभू दुखाई देने वालों की सुनता और उन्हें हर प्रकार के संकट से मुक्त करता है जिनका मन तूट गया है प्रभू उन्हें संभालता है प्रकाशना ग्रंथ अध्याए 21 पत्संख्या चार अपनी प्रजा के बीच निवास करेगा और उनके आसू फोच डालेगा हालेलुया पेत्रुस का पहला पत्र अध्याए 5 पत्संख्या 7 प्रभु का बचन कहता है तुम अपनी सारी चिन्थाएं उस पर छोड़ दो क्यूंकि वह तुम्हारी सुधी लेता है हालेलुया प्यारे भाईयो और बेनो आज अपनी सारी चिन्थाएं प्रभु पर छोड़ना क्योंकि वचन कहता है करता हूँ मैं तेरी चिन्था तू क्यों चिन्था करता है हम भाई के साथ इस गीत को गाएंगे प्रभु हमें आशिश दे अपनी सारी चिन्थाओं और अपने सारे बोज को हम प्रभु के हातों में समर्पित करें क्योंकि वो हमारा युद्ध लड़ेगा वो हमारी चिन्ता करता है वो हमें प्यार करता है प्राता कि इस बेला में जब आप अभी अभी नींद से जागे हैं और मुहा दोकर आप परमिश्वर की हजूरी में हैं प्यारे भायो और मैंनों अंगिकार करना धन्यवाद करना कि हे प्रभु जब तू मेरे साथ है मुझ कि तू मेरी चिंता करता है करता हूँ मैं तेरी चिंता तू क्यों चिंता करता है करता हूँ मैं तेरी चिंता तू क्यों चिंता करता है आंसुों की घाटियों में साथ ना छोड़ूगा तेरा आंसुों की घाटियों में साथ ना छोड़ूगा तेरा करता हूँ मैं तेरी चिंता तो क्यों चिंता करता है करता हूँ मैं तेरी चिंता तो क्यों चिंता करता है करता हूँ मैं तेरी चिंता तो क्यों चिंता करता है करता हूँ मैं तेरी चिंता तो क्यों चिंता करता है करता हूँ मैं तेरी चिंता तो क्यों चिंता करता है करता हूँ मैं तेरी चिंता तो क्यों चिंता करता है करता हूँ मैं तेरी चिंता तो क्यों चिंता करता है करता हूँ मैं तेरी चिंता तो क्यों चिंता करता है करता हूँ मैं तेरी चिंता तो क्यों चिंता करता है मैं तेरी चिंता करता है जिस तरह पानी किनारों के साथ जागता रहता है उसी तरह परमेश्वर भी अपने प्रिये बच्चों के लिए जागता रहता है यही कारण है कि मैं और आप सुरक्षित है वो शेतान की सारी बद्रूहों से हर प्रकार के उसके शड्यंत्रों से हमें बच्छाता है यह तो केवल इनसान है जो नादान है जो उसके रास्ते से बटक जाता है और खो जाता है जैसे भेड अगर जुन्द से अलग हो जाती है रास्ता बटक जाती है खो जाती है और जंगली जानवर उसे आकर खा लेते हैं उसे घायल कर देते हैं उसी तरह से इनसान भी जब प्रमेश्वर की हजोरी से दूर जाता है, उसके बचन से दूर जाता है तो वो भी खो जाता है आज छिर्फ इतनी बात याद रखना आप जहां कहीं में हैं, जिस किसी परिस्थिती में भी हो चाहे अपने दफ्तर में, घर में, खेत में, खलियान में, संस्था में या फिर देश विदेश में इस वक्त आप जहां कहीं भी भले ही आप यात्रा कर रहे होंगे आप मैसूस करना कि परमेश्वर आपके आगे आगे चल रहा आपसे प्यार करता आपके चिन्ता करता आपको दुर्घटना से बचाता है, क्योंकि वो आपसे प्रेम करता है यह शाय नभी के गरंत अध्याए 42 में हम पढ़ते हैं प्रभु का वच्छन हमें बताता है, मैं तुमसे प्रेम करता हूं मैंने तुम्हें अनंत प्रेम से प्रेम किया यर्मिया नभी के गरंद में हम पढ़ते हैं वो पढ़ते ग्याएं प्यारे भाईयों और बैनों निरंतर अमारे जीवन में पूरी करता है जिनने वो यू कहता है जो शपत मैंने तुम्हारे पूरवजों से खाई थी मैं उसे जब तक पूरा ना कर दो चुक नहीं बैठूंगा मैं अपने सारे वादों को मैं तुम्हारे साथ निभाऊंगा पूरा करूंगा इसलिए कुरिंतियों को लिखते हुए संत पॉलुस दूसरे पत्र में अध्याए एक पत संख्या तीन और चार में कहता है धन्य है हमारे प्रभू ईसा मसी का पिता परम द्यालू पिता इश्वर हर प्रकार की सांत्वन का इश्वर सारी दुख तकलीफ में हमको वो सांत्वना देता रहता है जिससे इश्वर की ओर से हमें जो सांत्वना मिलती है उसके द्वारा हम दूसरों को भी उनकी हर प्रकार की तकलीफ में सांत्वना देने के लिए समर्थ हो जाएं तो जिस तरह परमेश्वर आपको सांत्वना देता है जिस तरह परमेश्वर आपकी होसला अफजाई करता है जिस तरह परमेश्वर आपकी निगरानी करता, संभालता, बल परदान करता है आप भी अपने भाईयों और बेहनों के लिए, मित्रों के लिए सांथ्वना का कारण बन जाएं उनके लिए आशीश का कारण बन जाएं उनके लिए प्राथना करना और परमेश्वर आपसे और मुझसे आजबादा करता है ये शाय नभी के ग्रंथ अध्याए 41 पत संक्या 10 और उस से आगे डरो मत मैं तुम्हारे साथ हूँ डरो मत मैं तुम्हारे साथ हूँ चिंता क्यों करते हो चिंता मत करो मैं तुम्हारा इश्वर हूँ मैं तुम्हें शक्ती प्रदान कर तुम्हारी सहायता करूँगा मैं अपने विज़ई हाथ से तुमें संभालूंगा बोली आमेन हालेलुया दाइना हाथ उठा कर अंगिकार करेंगे हालेलुया हे पिता इश्वर मैं इस वचन को स्विकार करता हूं मेरे जीवन पर आपका अधिकार है आप मेरी रक्षा करते हैं मेरी चिंता करते हैं मैं विश्वास करता हूं हालेलुया हे प्रभु येशू मेरा मार दर्शन कीजिए हे पवित्र आत्मा मुझे प्रेरना दीजिए आईए पवित्र आत्मा मुझ पर उतर आईए हमें प्रेरना दीजिए हाले लूईया हाले लूईया अपने दोनों हातों को खुला छोड़े पवित्र आत्मा की एकवाई मांगे जो वचन हमने सुने है पवित्र आत्मा हमें उन में फल्वन्त होने की कृपा दे हम अनुब्रे के सियासन के पास चले प्रभु से दया मांगें जो दया करने वाला चंगा करने वाला परमेश्वर है समर्पेद करना आप जो इस वक्त अपने दफ्तर को जाने वाले हैं अपने कामों के लिए निकलने वाले हैं अपने धर से पवित्रात्मा के सामर्थ और बल को ग्रहंट करें आशिशों को ग्रहन करें और इन आशिशों में आप फल्वंत हो जाएं थे पावनात्मात्मात्वा थे पावनात्मात्मात्वाः मुझे वर्दान दे जीवन दे रे मुझे वर्दान देने जीवन दे रे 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 हिपा बनात्मा तुआ हिपा बनात्मा तुआ मुझ में ग्यान की बाती जला मुझ में ग्यान की बाती जला ग्यान की बाती जला हे ग्यान दाता प्रज्या प्रदाता थे पावनात्मा तुआ हे ग्यान दाता प्रज्या प्रज्या प्रदाता थे पावनात्मा तुआ ग्यान दाता थे पावनात्मा तुआ देपावनात्मा तुआ देपावनात्मा तुआ देपावनात्मा तुआ मुझे वर्दान देडे विवन देडे देपावनात्मा तुआ मुझे वर्दान देडे देडे देपावनात्मा तुआ ही पावनात्मा तुआ ही पावनात्मा तुआ ही पावनात्मा तुआ मैसूस करें प्रभु का सानित ने हमें घेरे हुए हैं प्रभु का आत्मा हमारे उपर छाया हुआ है आप में से जितने भी लोग आज इस वक्त मेरे साथ ओनलाइन प्रात्ना में जुडे हुए हैं प्राता के इस वर्षिप में भाग ले रहे हैं आपने जो कुछ भी मांगा है प्रभु आपके जीवन में उसे पूरा करें जैसा आपने विश्वास किया आज आपकी जिंदगी में वैसा ही हो जाएं आप में से जो बीमार हैं रोग शया पर हैं चल फिर नहीं सकतें प्रभु आपके हाथ पेरों में बल प्रदान करें उन डॉक्टरों को उन नर्सस को प्रभु के हाथों में सौपतें जो आपका इलाज करतें उन और शदियों को प्रभु ब्लेस करें जिनका आप सेवन करनें जो विश्वास में कमजोर है प्रभू उनके विश्वास को द्रड़ कर नौजवान बेटे और बेटियों को अपनी ओरा करशित कर हे प्रभू येशु अमारे देश के सभी अधिकारियों नेताओं शासकों प्रशासकों पर दया कर सदवुदी ब्रदान कर आशिश दे जिससे वे तेरी प्रजा की अगवाई कर सके है हे प्रभू येशु आज तेरे स्वर्दूद हमारी अगवाई करे तेरी आत्मा के फल हमारे जीवन में फलवन्त होते जाएं ये प्रभू हमारे जीवन प्रदिकार लें हमारे मातापिता भाय बेञें सगी समंधिर इस्तेदार पडुषी सब के ऊपर तेरी आशीश बरसे उन लोगों पर जिनके जीवन में आर्थिक तंगी है उन लोगों के जीवन में जो शोशन के शिकार है जो गरीबी की हालत में है प्रभू जिने सिर डखने के लिए छत नहीं है हे प्रभू इन पर देया कर तेरा बच्चन इनके जीवन में महिमा पाए हे प्रभूत उद्यावान को द्याकर सागर है, द्याकरने वाला चंगा करने वाला है, हमारी आज की इन प्राथनाओं को सुनना और कुबूल करना, और तेरे इन बच्छों को आशिरवात प्रदान करना, हातों को जोड़ें, सीरों को जुकाएं, इस वक्त मैं आपके लिए प्राथना करूंगा, प्रभू आपको आशिष दे, जब आप अपने घर जाते हैं और घर से बाहर जाते हैं अपने दफ्तरों के लिए, कामकाज के लिए, मार्गो में प्रभू आपकी अगवाई करे, आशिष प्रदान करे, दया करने वाले चंगा करने वाले ये सुराजा अपने इन दास दासियों पर दया कर अपने भक्तों पर अपने शगिर्दों पर दया कर जो बड़ी शुरता और भक्ती के साथ तेरी हजूरी में उपस्तितों कर तेरा धन्यवाद कर रहे थे अब ये अपने रास्तों में है अपने दफ्तरों की और जाने वाले है आज इनके काम का आज इनके दफ्तर के इत कल्यान मेनत मजदूरी को आशेश प्रदान कर दूद ए आवान है अपने स्वर्गिये बंडारों से इनके बंडारों को भी आशेश प्रदान कर अबापिता तु अपने दास की प्रातना को सुनना हमारी ये प्राता बंदना तुझे पसंद आए और तु हमें आशिरवाद प्रदान करे अबापिता स्वर्ग द्वार खोल दे ये शू के नाम से स्वर्ग दूतों का पहरा हमारे घरों पर आने दे तेरे पावन क्रूस हमारे प्रांगन में लग जाए मारगों में आते जाते समय रास्तों में हमारी रखवाली कर हर एक बदी से हर एक दुरगटना से हमें बचाने की करपा कर ये मेरा विश्वास है मैं तुछ परास रखता हूं तु मेरी प्रातना को सुनता और कुबूल करता है मुशा के जैसे हाथों को उठा कर दया की बीक मांगता हूं और तेरी प्रजा के लिए मद्धे सता करता हूँ दया कर दया कीजिए अब बापिता नवजात शुचुओं पर बच्चों पर प्रसव पीडित मैलाओं पर दया कर जिन पती पत्नियों में इरश्या द्वेश के कारण राई जगडे मन मुटाव है आज इनके बंधन तूटे शतानी ताकतों के बंधन तूटे रोग में मारी के बंधन तूटे जैसा इनोंने विश्वास किया इनके जीवन में पूरा हो जाए अपने दास की प्रातना कुबूल करना हलेलुया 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 अबापिता मेरी प्राथना तेरे पास पहुचे तेरे इन बच्चों की दुहाई तेरे पास पहुचे जो प्रभु अपंग है लूले लंगडे चल पिर नहीं सकते हैं इन पर दिया कर इनकी हडियों को अराम दे जिनकी हटियां छीज रही हैं उन पर तेरी दिया बर्से और दूइन के दुखों को हलका कर जितने भी लोग बड़े विश्वास के साथ आज की इस वर्शिप में भाग ले रहे जैसा इनोंने विश्वास किया इनकी सिंदगी में पूरा हो जाने दे मेरी ये प्राथना सुन ले उद्धार करता ये सुप्रभू के द्वारा आमें